Hey what's up guys, welcome back to my channel the market stocker. So इस Video में हम बात करेंगे टाटा स्टील के बारे में, because Tata steel के Q4 के रिजल्ट आए हैं। टाटा स्टील ने Dividend पे आउट करने का कहा है, टाटा स्टील ने स्टॉक स्प्लिट करने की बात की है। तो क्या ये सही समय है हमारे लिए टाटा स्टील को खरीदने का, उस पर हम बात करेंगे। अगर नहीं तो कहाँ पर हम खरीद सकते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। तो जैसे कि आप पढ़ सकते हैं, Tata Steel Q4 result profit surge by 47% year on year basis to ₹9756 crore. So year on year basis पे काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं, बट हमें क्वार्टरली देखना है कि क्वार्टरली रिजल्ट कैसे आए हैं। Because आज जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, आज टाटा स्टील में 1.5% की गिरावट नज़र आ रही है। एक्चुअली पूरा मार्केट में सेल ऑफ चल रहा है, तो टाटा स्टील भी उसमें अपना परफॉर्मेंस दिखा रहा है नीचे जाने के लिए। सो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में कि क्वार्टरली रिजल्ट में ऐसा क्या हुआ है, क्योंकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सब कुछ काफ़ी अच्छा है। सो आप देख सकते हैं लास्ट 3 क्वार्टर की बात करते हैं हम, सितंबर 2021, दिसंबर 2021 एंड मार्च 2022। तो सेल्स में आप देख सकते हैं 60,000 के आसपास सेल्स था सितंबर में, एंड दिसंबर में भी सेम था, एंड मार्च में सेल्स का बढ़ोतरी हुआ है, आप देख सकते हैं अराउंड 9,000 करोड़ का। उसके बाद एक्सपेंसेस पे आप ध्यान दीजिए, सितंबर में था ये 43,000 का, then दिसंबर में वो 44,000 का, एंड इस क्वार्टर में हुआ है 54,000 का। मतलब एक्सपेंसेस बढ़ गए, जो कि अच्छी बात नहीं है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो आप देख सकते हैं सितंबर 2021 में ये था 16,000 करोड़, उसके बाद दिसंबर में हुआ ये 15,894 करोड़, एंड इस साल के क्वार्टर में मार्च 2022 में पहले क्वार्टर में ये हुआ है 15,000 करोड़, जो कि डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। सो अभी हम नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं। तो नेट प्रॉफिट आप देखिए कि सितंबर में था 12,000 करोड़ एंड दिसंबर में हुआ है 9,500 करोड़, एंड अभी के क्वार्टर में हुआ है 9756 करोड़। तो यही रीज़न है जिसकी वजह से थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है पहला, प्लस मार्केट पूरा सेल ऑफ में है। क्वार्टरली रिजल्ट अच्छे नहीं आए हैं, बट ईयरली रिजल्ट बहुत अच्छे आए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये ईयरली है, तो नेट प्रॉफिट में आप देखिए कितना बड़ा ग्रोथ है, 40,000 करोड़। उससे पहले लास्ट ईयर था ये 7,000 करोड़ बस, उससे पहले था 1,500 करोड़, उससे पहले था 10,000 करोड़। तो जो नेट प्रॉफिट ईयरली बेस पे आया है वो बहुत भयंकर आया है। बट एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि आप इस बेस पे स्टॉक में एंट्री मत लीजिए कि मतलब रिजल्ट अच्छे आ गए तो इस स्टॉक में हम घुस जाते हैं। नहीं, आप लोगों को ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपको वेट करना है कि आपको अगर टाटा स्टील चाहिए तो क्यों चाहिए पहले ये पूछो, then चाहिए तो किस प्राइस पे चाहिए वो जानो। स्टॉक स्प्लिट का मतलब ये नहीं है कि एक के बदले अगर 10 शेयर मिल रहे हैं तो आप एक या 10 शेयर खरीद के बैठ जाएं। अभी इस टाइम पे मैं बात कर रहा हूं। Let's see इसके थोड़ा सा चार्ट के बारे में और देख लेते हैं। सो ये है टाटा स्टील का डेली चार्ट। जैसे कि आप देख सकते हैं आज बहुत बड़ा इसने रेड कैंडल बना दिया है एंड ये अपने पावर जोन पे आने को रेडी हो रहा है। अगर आपने प्राइस एक्शन पता होगा तो आप देख सकते हैं कि ये मैंने दो पावर जोन मार्क किए हुए हैं।
कि अगर प्राइस इस पॉइंट पे आएगा तो ही उसको हम खरीदेंगे, अदरवाइज़ नहीं खरीदेंगे। तो ये बात आप लोग ध्यान में रखिए। तो जो पहला इसका पॉइंट है जहां इसको खरीद सकते हैं वो है 1250-60 के आसपास आने ही वाला है। अगर आप लोग को एक्युमुलेट करना है तो आप थोड़ा सा वहाँ कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। अगर पूरा मार्केट गिरेगा तो ये स्टॉक भी गिरेगा, तो उस चीज़ पे आप लोग ध्यान रखिए। ऐसा नहीं है कि ये पावर जोन पे आ गया तो वापस से ऊपर जाने को रेडी हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, आपको दिखाता हूँ कुछ टाइम पहले ये देखिए यहाँ पे मार्च 14 के आसपास ये पावर जोन पे आया था, then वापस से ऊपर गया, then वापस अभी उसी पॉइंट पे आने को रेडी हो रहा है। सो इसका जो बेस्ट बाइंग जोन है वो आप लोग देख लीजिए। अगर वहाँ पे आता है तो आप इसमें अच्छे नंबर में ख़रीदारी कर सकते हैं। वो है अराउंड 1100 रुपये के आसपास, जो इसका सेकंड पावर जोन है जो नीचे मैंने बनाया हुआ है, मैंने एक्चुअली उधर एक्यूमुलेट किया हुआ है ऑलरेडी। सो अगर उस जगह आता है तो आप खरीद सकते हैं। आप सिर्फ इस बेस पे मत खरीदिए कि कंपनी 50 रुपये 51 रुपये का Dividend दे रही है, या फिर कंपनी में स्प्लिट आया है, या फिर कंपनी के अच्छे रिजल्ट आए हैं। हमेशा कोई भी स्टॉक आप उसके सही प्राइस पे खरीदिए। अगर सही प्राइस पे खरीदेंगे तो आप उसमें अच्छा खासा प्रॉफिट कर पाएंगे। आप देख सकते हैं कि मार्केट इतना ज़्यादा गिर गया है, उसके बावजूद जहाँ पर मैंने ख़रीदा था इसको 1100 रुपये के आसपास, वहाँ पर अभी तक नहीं पहुँचा है ये। सो यही फ़ायदा होता है अगर आप पावर जोन पे कोई भी स्टॉक खरीदते हैं, वहाँ से अगर वो थोड़ा बहुत नीचे भी गिरता है तो वो आपके लिए अपॉर्चुनिटी होता है। बट अगर आप कहीं इधर ख़रीद लेंगे 1300 के आसपास, 1400 के आसपास, इधर कहीं ऊपर ख़रीद लेंगे तो फिर आप अच्छे खासे लॉस में जा सकते हैं। तो हमेशा पहले पूरा नॉलेज लीजिए, स्टॉक के बारे में जानिए, काम क्या करता है, कैसा आगे फ्यूचर रहने वाला है, एटलीस्ट अगले 3 से 6 महीने के बारे में जानिए। क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा नहीं आया तो नेक्स्ट क्वार्टर में अच्छा आएगा या नहीं आएगा, तो ये सब चीज़ें आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। प्लस प्राइस एक्शन के बारे में थोड़ा सा पढ़िए कि प्राइस एक्शन कैसे काम करता है, कैसे काम नहीं करता है। आप लोगों को लोग ये तो बता देते हैं देखिए यहाँ पे सपोर्ट लिया है, यहाँ पे सपोर्ट लिया है तो यहाँ पे आए तो खरीद लो, बट आप देख सकते हैं कि 1 2 3 4 5 6 बार ये अपने नीचे वाले पावर जोन पे सपोर्ट ले चुका है। तो हो सकता है अगर ये उस पॉइंट पे आता है तो इस बार उसको ब्रेक करके नीचे भी चला जाए। ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी पेंडिंग ऑर्डर्स होते हैं, जो बड़े प्लेयर्स होते हैं FII DI, इस वजह से ये वापस से जंप मारता है ऊपर की तरफ, क्योंकि उनके पेंडिंग्स ऑर्डर हैं। अगर उस प्राइस पे चार्ट आता है तो वापस से पेंडिंग ऑर्डर उनके भर जाते हैं एंड वापस से स्टॉक ऊपर जाने को रेडी हो जाता है। बट उनके अगर पेंडिंग ऑर्डर्स नहीं पड़े होंगे अब, क्योंकि ऑलरेडी 6 बार उनके पेंडिंग ऑर्डर कंज्यूम हो चुके हैं, तो हो सकता है इस बार ना भी हो। तो उस बात का आप लोग ध्यान रखिए कि हमेशा पावर जोन काम नहीं करता है प्राइस एक्शन का, बट यह काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है। तो आप उस पॉइंट पे आए तो ही चांस लीजिए, अदरवाइज़ आप वेट करते रहिए और स्टॉक पे अपनी नज़र बना के रखिए। ये कोई बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है, ऐसा मैं करता हूँ इसलिए मैंने आप लोगों को बताया है। I hope आप लोग को ये चीज़ समझ आई होगी। अगर कुछ भी अच्छा लगा तो Video को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय।